सबसे पहली बात करते हैं हम काडियो की हमें काडियो कितनी करने चाहिए जातर मैंने देखा है लोग पहले ही दिन एक घंटा काडियो से शुरू करते हैं और विदिन टू-3 वीक्स उनका फैट लॉस रुख जाता है वो इसलिए रुख जाता है क्योंकि उनका जो क्राइश हो जाता है क्योंकि एक घंटा आप स्टार्टिंग में करोगे तो आपकी आगे जाने के लिए आपको कुछ रहेगा ही नहीं तो सबसे बैस्ट ऑप्शन है कि आप एक घंटा काडियो करने के बजाए अपना जो काडियो है वो 15-20 मिनट रखें और जब वो 15-20 मिन ऐसे आप शुरू करें अगर आपको 20 मिनट से जादा करना ही नहीं तो एक डिफरेंट ऑप्शन है आपके पास जो है कि जैसे कि मालीजे कि आप कोई भी मशीन पे अपना वर्काउट कर रहे हो काडियो कर रहे हो तो वो मशीन के डिफरेंट लेवल होते हैं तो फर्स्ट आ आपको क्या देखना है कि अगर आप पहले 15-20 मिनट फर्स्ट लेवल पे जब आप एजी नहीं करने लग जाओ तो आप उस चीज़ कर दो थर्ड लेवल कर लो और वो आपके लिए exercise मुश्किल कर देगा और आपका टाइम भी 20 मिनट ही रहेगा तो उस 20 मिनट में अगर थर्ड पर भी रूप गया आप फूर्थ कर सकते हैं और आपका टाइम सिर्फ 20 मिनट ही रहेगा जिससे कि आपको एक्स्टा टाइम जिम में नहीं लगाना हुएगा और कई लोग क्या कर सकते हैं कि वो 10 मिनट पहले अपना काडियो कर लें जैसे कि आपका जो मेन वर्काट आपकी वेट्रेनिगा उससे पहले 10 मिनट कार्डियो कर लें और वो आप सिंपल वंड़ा स्मिन अच्पे नहीं और यहां इसलों छी आपके लिए बहूपधी फ़एगा अबने खाने से तो अगर आप पहले दिन हजार के लिज कम कर दोगे तो आपके पास रही 1500 के लिजाएंगे बाद में आप उसके बाद क्या कम करोगे तो जो मेरी रेक्मेंडेशन है सर्फ और सिर्फ अपनी मैंटेनस कैलरी से 20% के लिजी अब minder रहे तो आप 20% निकालियो जो आप 1400 के जाती यह सो नांट की से शुरू करिए हम हीना जफintérieur लाका होगा क्रशल्स करता है अब मार आ Judy की आप रूप चाता है तो आप 10% क्यालरीज और कम कर दीजे तो आपकी क्यारीज चौर्दासों क्याइज पर आजाएंगी तो ऐसे ऐसे 10% करते करते जितना आपको वेट लॉस करना है आप वो कर सकते हैं और जिससे की आपका मट्याबलिजम भी क्रैश नहीं होएगा और आप जो वेट है वह आपका फैट वे लॉस जादा हो सकता है तो अगर आपने एतनी महनत ही है जिम में अगर आप अपना मसल लॉस नहीं करवाना चाहते हो तो स्टार्ट विद आस्मॉल डेफिसेट जो स्मॉल डेफिसेट है उसका यहीं फैदा कि आप हॉर्मोलिक बैलेंस रहोगे आपका जिम में वरक आउट अच्छे जाएंगे और आपकी ओवराल प्रफॉर्मेंस ठीक रहेगी जितनी देर आप कटिंग करोगे और आप बात करने जा रहा हूं हमारी जो थर्ड मिस्टेक है लोग बहुत जादा फोकस करने लगाते हैं जब वो अपना वेट कम करते हैं प्रोटीन पर तो वो कई ल 0.8 ग्राम पर किलोग्राम बट यहां पर कटिंग कर रहे हैं तो आप एक ग्राम पर किलोग्राम के हिसाब से खा सकते हो क्योंकि थोड़ा प्रोटीन अगर अब ज्यादा भी ले लोगे कोई फरिक नी पड़ेगा अगर आप डबल प्रोटीन ले लोगे तो वह आपका 70 ग्राम प्रोटीन खाना चाहिए और उसके साथ एक अच्छी फाइबर इंटेक भी रखनी चाहिए जैसे कि लोग कटिंग करते हैं तो उनको 30-40 ग्राम फाइबर इंटेक करनी चाहिए पूरे दिन की जो कि आप ग्रीन वेजटेबल से ले सकते हो आपकी चिकपीज से ले स सकते हो यह सारी चीज़ों में अच्छा फाइबर होता है जो कि आपको फूल रखेगा और आपको फैट लॉस करने में बहुत ही करेगा और जैसे कि यह मैंने आपको थीनु पॉइंट्स मेंशन किये हैं एक तो आपका काडियो का आपका कैलोरी का और एक आपका प्रोटीन का इन सब को ध्यान में रखिए देखिए आपको फैट लॉस है या आपको प्लैटो हुआ हुआ है वह आपको कैसे ब्रेक बता है और कैसे आप आपकी फैट लॉस जरनी है वह पूरी कर पाओगे बिना किसी रुकावट के तो अगर आपको कोई भी बात समझ नहीं आई है इस वीडियो में तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइए वहां पर मैं सभी के आंसर करूंगा और आप अपने भी सुझा दीजे कि मैं कैसी वीडियो बनाओं जो कि आप लोगों के लिए भी हैलफुल हुए और अगर आप यह मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज सब्स प्लीजेर ओफ ए वेैर वहां चानशैव ढूह हुए पास लूगी बता पास कि चलीजर दोगा पैंसर शैगार अधन्सरा ऑु ca. हुए ऑफ ir प्लीजर के वाख बताब के वास से अपरुलिजर 5 ड़गचे मेरता हैं Tommy Stει這ə फ यार रव शरैंसरा ऑ मेरता ऑनाशैंसरा ख़ि